Hello everyone, welcome to Rupa's passion world. दोस्तों, क्या आपने ऐसा कोई नुस्खा ट्राई किया है जिसे इस्तेमाल करके आपके बाल काले हो गए हो? अगर नहीं तो आज का ये रेमेडीज अब जरूर ट्राई कीजिए। ये नेचुरल आयुर्वेदिक रेमेडी 100% आपके बालों में वर्क करने वाला है। आपके सफेद बालों को ये नेचुरली कलर करेगी। अगर आपके बाल सिल्की और शाइनी भी नहीं है तो भी ये आपके बालों को सिल्की शाइनी बनाने में मदद करेगी और बालों को एकदम जड़ों से काला, लंबा, घना बनाने में मदद करेगी। नेचुरली ये आपके बालों को कंडीशनिंग करेगी और बालों को शाइनी और सिल्की भी बनाए रखेगी। तो चलिए देखते हैं किस तरह से रेमेडी को तैयार करना है और किस तरह से इस्तेमाल करना है। दोस्तों, इस रेमेडी के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया है लोहे की कढ़ाई। आप किसी भी कढ़ाई ले सकते हैं, लेकिन अगर लोहे की कढ़ाई है तो जरूर उसे लीजिए, क्योंकि लोहे की कढ़ाई में नेचुरल आयरन होता है, आयरन होता है जो कि आपके बालों को नेचुरली काला बनाने में मदद करती है। नेक्स्ट मैंने यहाँ पर लिया है एक कप सरसों का तेल। जी हाँ दोस्तों, मैं यहाँ पर एक हेयर ऑयल आप सबके साथ शेयर करूंगी जो कि नेचुरली जड़ों से आपके बालों को काला करेगी। सरसों का तेल यानी कि मस्टर्ड ऑयल क्या करता है, आपके बालों को काला बनाए रखने में मदद करती है, जड़ों से ये आपके बालों को मजबूत करती है। अगर आपके स्कैल्प में फंगल इन्फेक्शन रैशेस है तो उसे भी कम करने में मदद करती है और स्प्लिटन को भी कम करती है। नेक्स्ट मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ हल्दी यानी कि टर्मरिक। टर्मरिक क्या करता है, आपके बालों में जितने भी फंगल इन्फेक्शन यानी आपकी स्कैल्प में जितने भी फंगल इन्फेक्शन है, इचीनेस है, उसे कम करने में मदद करती है, बालों को जड़ों से मजबूत करती है। और हल्दी से जो कार्बन पाया जाता है वो नेचुरली हमारे बालों को भी काला करने में मदद करती है। तो मैंने यहाँ पर एक बड़ा चम्मच यहाँ पर हल्दी ले लिया है। उसके बाद अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेना है ताकि तेल में कोई लम्स या फिर गांठ ना रहे। बहुत ही अच्छा इससे आपका जो ऑयल है वो बनके तैयार हो जाएगा। नेक्स्ट मैं अब इसमें ऐड कर रही हूँ हेना पाउडर। जी हाँ दोस्तों, आप सबको पता ही है कि हेना हमारे बालों के लिए कितना अच्छा है। हमारे बालों को ये नेचुरल कलर करने में मदद करता है और ये आपके बालों को सिल्की शाइनी बनाती है और जड़ों से मजबूत भी बनाती है। हेना एक नेचुरल तरीका है हमारे बालों को रंगने के लिए और हमारे बालों को सिल्की शाइनी और कंडीशनिंग करने के लिए। हेना आपकी हेयर के लिए बहुत ही अच्छा है, ये आपकी हेयर ग्रोथ को भी बूस्ट करता है और आपके बालों को जड़ों से मजबूत भी बनाता है। आज मैं जो रेमेडी आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ ना, उसमें कुछ भी हार्मफुल केमिकल नहीं है, हंड्रेड परसेंट नेचुरल है। लड़का लड़की कोई भी इस्तेमाल कर सकता है। है। ये ना ही आपके बालों को काला बनाएगा बल्कि बालों को की ग्रोथ को भी बूस्ट करेगा। नेक्स्ट मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ भृंगराज पाउडर। जी हाँ दोस्तों, भृंगराज पाउडर क्या करता है, आपके जो बालों है, बाल है उसे जड़ से काला बनाने में मदद करती है। आपके बालों को ये जड़ों से मजबूत बनाती है। आपके बालों की किसी भी तरह की प्रॉब्लम हो, जैसे कि बाल नहीं उगते हैं, बाल बहुत झड़ते हैं, ये सारे प्रॉब्लम को दूर करती है और नेचुरली आपके बालों को काला बनाए रखने में मदद करती है।
आप जब इस रेमेडी को इस्तेमाल करेंगे ना तो आप देखेंगे धीरे धीरे आपकी जो ग्रे हेयर है वो वो कलर वो काली होते जाएँगे और हेयर की ग्रोथ को भी बूस्ट करेगी और नेचुरल कंडीशनिंग भी बढ़ेगी। तो अच्छी तरह से मैंने इन सारी चीज़ों को सरसों की ऑयल में मिक्स कर लिया है। अब इसे प्रिपेयर करने के लिए मैंने गैस पे इसे चढ़ा दिया है और लो फ्लेम में आपको इसे इस तरह से हीट करना है, इस तरह से इसे बनाना है। ज़्यादा फ्लेम देंगे ना दोस्तों तो ये जल जाएगा, तो इसीलिए लो फ्लेम में आपको इसे अच्छी तरह से गर्म कर लेना है और धीरे धीरे देखेंगे इसमें जो कलर है ना वो बदलता जाएगा और नेचुरली ये ब्लैक होता जाएगा। आपको इस तरह से इसे बॉईल कर लेना है। और आज मैं आप सबके साथ जो रेमेडी शेयर कर रही हूँ ना वो आप एक महीने के लिए या फिर पंद्रह दिन के लिए बना के भी स्टोर कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर पंद्रह दिन के लिए बनाया है, तो अगर आप एक महीने के लिए बनाना चाहते हैं तो इसका जो क्वांटिटी है उसे डबल कर दीजिएगा। तो इस तरह से आपको चलाते जाना है और धीरे धीरे देखेंगे ये जो कलर है ना वो धीरे धीरे डार्क होता जाएगा, एकदम ब्लैक कलर में ये कन्वर्ट हो जाएगा। और आप देख सकते हैं हमारा जो नेचुरल हेयर डाई है वो बनके तैयार है। अब गैस की फ्लेम को बंद कर देना है, उसे ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। ठंडा होने के बाद क्या करना है, मैंने यहाँ पर एक बोल लिया है, उसके ऊपर एक पतला सा कॉटन का कपड़ा मैंने रख दिया है। आप जो मलमल के कपड़ा जो है वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर छन्नी का इस्तेमाल करके इसे अच्छी तरह से छान लीजिए, ताकि यहाँ पर जो मैंने पाउडर मिलाया था ना वो उसमें छन जाए और जो एकदम प्योर जो ऑयल है वो हमें मिल जाए। अब देखिए इस तरह से मैं इसे छान रही हूँ और इसका कलर आप देख सकते हैं एकदम नेचुरली ये आपके बालों को कलर करेगा। यहाँ पर मैंने भृंगराज ऑयल भृंगराज पाउडर डाला है, उसका ऑयल मैंने यहाँ पर प्रिपेयर किया है। भृंगराज और हेना पाउडर दोनों ही हमारे हेयर के लिए बहुत ही अच्छा है और नेचुरली ये बालों को कलर भी करती है, कंडीशनिंग भी करती है। और ये जो ऑयल मैंने प्रिपेयर किया है इसे अब एक कंटेनर में भर के स्टोर भी करके रख सकते हैं। तो चलिए देख लिया ना कितनी आसानी से आप इस ऑयल को बना सकते हैं और इसे स्टोर कर सकते हैं। चलिए देखते हैं अब इसे किस तरह से इस्तेमाल करना है। तो सबसे पहले बता दूं, इस ऑयल को लड़का लड़की कोई भी इस्तेमाल कर सकता है। हफ्ते में दो से तीन दिन आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे क्या करना है, अपने बालों पे इसे अप्लाई करना है। दो प्रोसेस है इसे इस्तेमाल करने के। पहला, आप नहाने से पहले जैसे कि ऑयल मसाज करते हैं, जिनको ऑयल मसाज करना पसंद है वो नहाने से पहले इसे इस्तेमाल कीजिएगा। उसके बाद नॉर्मल वाटर से धो लीजिएगा, शैम्पू नहीं करना है। जिस तरह से आप ऑयल लगाते हैं उसी तरह से इसे इस्तेमाल करना है। जैसे कि मार्केट में हेयर ऑयल मिलता है ना, जो आपके बालों को डाई करती है, काला करती है, बिल्कुल उसी तरह का ये हेयर ऑयल बनके तैयार हो जाएगा। अब क्या, और दूसरा तरीका मैं आपको बता दूं, आप इसे ओवरनाइट भी रख सकते हैं। जिस तरह से मैं रख रही हूँ, मैं मेरे बालों पे इसे अच्छी तरह से अप्लाई कर रही हूँ और उसके बाद ओवरनाइट मैं इसे रख दूंगी अपने बालों पे। फिर मॉर्निंग में मैं अच्छी तरह से शैम्पू कर लूँगी, कोई माइल्ड फेस वॉश से, माइल्ड शैम्पू से, जैसे कि बेबी शैम्पू होता है ना, उसी तरह की माइल्ड शैम्पू से आप अच्छी तरह से अपने बालों को वॉश कर सकते हैं। अगर आपको ऑयल लगाना पसंद है तो आप क्या करेंगे, इसे शैम्पू करने की ज़रूरत नहीं है, आप एज ए ऑयल इस, इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। कुछ दिन इस्तेमाल करने के बाद आप देखेंगे धीरे धीरे आपका जो हेयर है ना, जो ग्रे हेयर है वो काला होता जाएगा और जो हेयर उग, उगेंगे वो भी बिल्कुल काले ही उगेंगे। ये नेचुरली आपके हेयर को काला बनाने में मदद करता है। नेचुरली ये आपकी बालों को सिल्की और शाइनी बनाने में भी मदद करता है। तो मैंने अच्छी तरह से मेरे हेयर पे अप्लाई कर लिया है। अब मैं इसे ओवरनाइट छोड़ दूंगी ताकि ये जो आ, कलर है ना ये अच्छी तरह से बालों में आ जाए और बाल ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिलता है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप ओवरनाइट अप्लाई करेंगे ना तो बहुत ही अच्छा ज़्यादा जल्दी आपको रिजल्ट मिलेगा। तो मैंने इसे लगा लिया है, अब ओवरनाइट मैं इसे रख दूंगी और मॉर्निंग में में मैं शैम्पू करके जो रिजल्ट है वो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। अब देखिए
ये आपके बालों को कितना सुंदर सिल्की शाइनी बना देगा और इस तरह के एकदम नेचुरल काला रंग ये प्रोवाइड करेगा। बहुत सारे लोग अब कमेंट करेंगे दी आपके बाल तो वैसे ही काले हैं, हम किस तरह से समझे। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगी कि मुझे भी थोड़ा थोड़ा सा ग्रे हेयर की प्रॉब्लम है, लेकिन मैं इस तरह की रेमेडी को ट्राई करती रहती हूँ, इसीलिए वो प्रॉब्लम अब दूर हो गई है। और आप मेरे बालों को देख सकते हैं, इसका जो कलर है बिल्कुल जेड ब्लैक है, बिल्कुल भी भूरा या फिर डिसकलर नहीं है, जैसे कि आजकल की प्रॉब्लम होती है ना, वैसा बिल्कुल नहीं। इस नेचुरल ऑयल को ट्राई कीजिए तो आपके हेयर भी इस तरह से नेचुरली एकदम काले, सिल्की, शाइनी और खूबसूरत बन जाएंगे। तो वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। रेमेडी को ट्राई करना, कैसा रिजल्ट मिला है ज़रूर कमेंट करके बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।